मुख्यमंत्री Nitish kumar की कैबिनेट की फेरबदल की चर्चा एक बार फिर से गुरुवार को तेज हो गई। अचानक केंद्रीय शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान दिल्ली से Patna पहुंचे। Patna पहुंचते ही सीधे मुख्यमंत्री के एक अन्य मार्ग में पहुंच गए। मुख्यमंत्री Nitish kumar से उन्होंने मुलाकात की और कई घंटों तक ये चर्चा रही। हम आपको खबर विस्तार से बताते हैं। आपको बता दें कि मुख्यमंत्री Nitish kumar की कैबिनेट में फेरबदल की तैयारी की चर्चा गुरुवार को देर रात तेज रही। दरअसल के केंद्रीय शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान गुरुवार को शाम अचानक Patna पहुंच गए। Patna आते ही वो सीधा Nitish kumar से मुलाकात करने के लिए मुख्यमंत्री के आवास पहुंच गए। हालांकि मुलाकात का विषय स्पष्ट जानकारी नहीं मिल पाई है, लेकिन माना जा रहा है कि राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति चुनाव और Bihar में मंत्रिमंडल में फेरबदल को लेकर दोनों नेताओं के बीच चर्चा हुई। इस दौरान JDU के वरिष्ठ नेता और Bihar के शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी भी मौजूद थे। भाजपा की ओर से इसकी आधिकारिक पुष्टि नहीं की गई है। आपको बता दें कि प्रधान रात्रि में राजकीय अतिथिशाला में विश्राम किए। इस दौरान कई वरिष्ठ भाजपा के नेता प्रधान से मिलने आए और प्रधान शुक्रवार की सुबह वापस दिल्ली के लिए लौट गए। आपको Bihar में काफ़ी समय से चर्चा है कि Nitish kumar के कैबिनेट में भाजपा कोटे के मंत्रियों की बदलाव हो सकती है। इसको लेकर Bihar कैबिनेट में फिर से बदलाव की चर्चा तेज हो गई है, जिसको लेकर केंद्रीय शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान अचानक गुरुवार को रात दिल्ली से Patna पहुंच गए और सीधा मुख्यमंत्री के आवास पहुंचे और वहां पर उन्होंने मुख्यमंत्री से बातचीत की और कई घंटों तक ये चर्चाएं चली। ये भी संभावना लगाई जा सकती है कि क्या मुख्यमंत्री को राष्ट्रपति या उपराष्ट्रपति बनाया जा सकता है। इसको लेकर कई महीनों से चर्चा तेज है, लेकिन इसकी आधिकारिक पुष्टि अभी नहीं हो पाई है। आगे की अपडेट्स के लिए आप बने रहे The HD News के साथ और देखते रहें The HD News.